दोस्तो गर्मियों के छुट्टियों में कभी ना कभी आप सब ने वाटर स्लाइट का मज़ा तो लिये होंगा आज मैं आपको दुनिया की सबसे खतरनाक टॉप 3 वाटर स्लाइट के बारे में बताऊंगा ये वाटर स्लाइट इतनी खतरनाक बनाए गए थी कि इने कुची सालों के अंदर सरकार द्वारा बैन करना पड़ा दुनिया की सबसे उची और दिल दैला देने वाली वाटर स्लाइट 17 मंजिला इमरत से भी जादा उची है यानी 168 फिट उची है जर्मन में दवराट का मतलब पागल या सरफिरा होता है 2014 में ये वाटर स्लाइट बनी थी इसके बाद से इस पर अक्सर लोगों के जक्मी होने के खबरे फैलने लगी एक औरत का जबड़ा तुट गया तो एक औरत की चेरे की हड़ी लेकिन तबी भी इस लाइट के लिए लोग पागल थे मगर इस लाइट पर सक्त एक्शन तब लिया गया जब 2016 में एक 10 साल का बच्चा इस लाइट के वज़े से मोत के मुमें चला गया तब इसे ही से पर्मनेंटली शट्डाउन कर दिया गया नमबर टू दा लीप ओफ फेद इस वाटर स्लाइट के बनावट मयान टेमपल या पिरेमिट जैसी है लीप ओफ फेद का मतलब भरोसे की छलांग होता है इसके नाम से इसके अजिबो गरीब और खतरनाक होने का आप एक ट्रांसपरेट टूब के मदद से उस पूल में से गुजरे तो आपको कैसा लएंगा लेकिन ये सपर मजे के साथ साथ खोफनाग बेऊंगा जब आप स्लाइट लेती हुए ट्रांसपरेट टूब के मदद से अपने आसपास खतरनाक शार्प को देखोंगे अगर आपने इस सलाइट का जाने का सोच लिया है तो आपको बता दू कि ये वाटर सलाइट कुछ कारणों के कारण 2017 में बयान कर दी गई है नमबर वन दग कैनन बॉलूग ये वाटर स्लाइड फेमस पार्क न्यू जर्सी में मोजूद है ये दुनिया के सबसे खतरनाक वाटर स्लाइड है देखने में तो ये किसी बड़े डिनिज पाइप के तरह है लेकिन है ये वाटर स्लाइड इस स्लाइड में एक 10 फिट लंबा इंजड हो जाते थे और इसी वज़े से इस लाइड को कई बार बैंड कर दिया गया था लेकिन 2015 में 6 लोग इस लाइड के वज़े से बुरी तरह से इंजड हो गए इसके बाद से ही से 2015 में पूरी तरह से बैंड कर दिया गया तो दोस्तों ये थी टॉप 3 वाटर स्लाइड जो बैन हो चुकी है अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेर जरू कर दे और फ्यूचर में ऐसी एमेजिंग वीडियो देखने के लिए बायोफेक हिंदी चानल को सब्सक्राइब कर देना